नमस्कार दोस्तों, हाल ही में Iran के सुप्रीम लीडर ने भारत के बारे में एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल बयान दिया कि भारत में मुसलमानों के साथ उत्पीड़न हो रहा है। इसके जवाब में India ने ब्रूटल रिप्लाई दिया है Iran को कि पहले अपने गिरेबान में झांको, फिर किसी दूसरे देश के बारे में बात करना। Iran के सुप्रीम लीडर की बात करें तो Iran में प्रेसिडेंट से ऊपर एक पद होता है सुप्रीम लीडर का, जो एक प्रोमिनेंट फिगर माने जाते हैं, एक बड़े धर्मगुरु के रूप में इन्हें देखा जाता है। तो ये व्यक्ति वर्तमान में Iran का सेकंड सुप्रीम लीडर है since 1989 and previously he served as the third president of Iran from 81 to 89। इनका जो 35 साल का शासन है ये इनको लॉन्गेस्ट सर्विंग हेड बनाता है Iran का। तो हाल ही में इन्होंने कहा कि भारत में मुसलमानों के साथ उत्पीड़न हो रहा है। इनका ट्वीट आप देखिए, the enemies of Islam have always tried to make us indifferent with regard to our shared identity as an Islamic Ummah, and we cannot consider ourselves to be Muslim if we are oblivious. यदि हम लोग बेखबर रहेंगे कि मुसलमानों के साथ पूरे विश्व में क्या हो रहा है तो हम लोग अपने आप को musalman भी नहीं कह सकते। To suffering that a Muslim is enduring in Myanmar, Gaza, India and any other place. तो जो gaza में हो रहा है या फिर जो म्यांमार में हो रहा है उसके साथ में कंपैरिजन कर दिया इन्होंने India को कि India में भी जो है मुसलमानों के साथ अत्याचार हो रहे हैं, उनके साथ उत्पीड़न हो रहा है। चलिए मान लेते हैं gaza में तो चालीस हजार के आसपास लोग मारे गए हैं, वे सभी मुस्लिम थे, और म्यांमार में भी रोहिंग्या Muslims का क्राइसिस है, देखने को मिलता है। लेकिन India को इस कैटेगरी में रखना किसी भी हद, हद तक वाजिब नहीं है, क्योंकि India में हर कोई व्यक्ति अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को फॉलो करता है, फ्रीली ट्रैवल करता है, अपना बिजनेस करता है, एजुकेशन प्राप्त करता है। तो India के अंदर जो सिचुएशन है उसको gaza से कंपेयर करना या gaza या म्यांमार के साथ India को खड़ा करना, ये तो मतलब अपने आप में बहुत बहुत ज़्यादा शॉकिंग है। और पूरे विश्व को पता है कि India में ऐसा कुछ नहीं है, हर धर्म के जो लोग हैं वो India में फ्रीली अपनी सारी प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हैं। तो ये कहते हैं कि इस्लामिक उम्मा की बात करते हैं, एंड इस्लामिक उम्मा के बारे में मैंने सर्च किया तो पता चला कि Islamic Ummah is a community of Muslims और the Muslim world, and it is a concept that dates back to the time of Prophet Muhammad. The word Ummah is Arabic for nation और कम्युनिटी, यानी कि जो उम्मा वर्ड है ये किसी नेशन या एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे इस्लाम की बात हो रही है। इस्लामिक जो कम्युनिटी है, जो मुस्लिम नेशंस हैं, वे एक साथ आए और एक अपनी जो रिलीजियस आइडेंटिटी है एंड रिलीजियस जो कम्युनिटी है उसको बचाने का काम करें, ये Iran के सुप्रीम लीडर का कहना है। तो काफ़ी इनके ट्वीट आप देख पाओगे।
हर ट्वीट में ये जो है इस्लामिक उम्मा की बात करते हैं, इकट्ठे हो जाइए वरना तो मुस्लिम जो है पूरे विश्व से ख़त्म हो जाएंगे, ऐसी इन्होंने बातें की हैं। तो India ने भी एक ब्रूटल रिप्लाई दिया है कि look at their own record, कि आप पहले अपने खुद के जो रिकॉर्ड्स हैं उनको देखिए, आपने Iran में क्या कर रखा है। Iran में आपको पता है जो वीमेन्स की सेफ्टी है वो बहुत बहुत ज़्यादा एक कंसर्निंग विषय है और यहाँ पे कोई भी फ्रीडम ऑफ स्पीच कुछ ऐसा कुछ भी नहीं है। डेमोक्रेसी तो आप समझिए कि नाम मात्र भी यहाँ पे नहीं है। तो हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री है उनके जो स्पोक पर्सन है उन्होंने एक स्टेटमेंट यहाँ पे रिलीज की है और इन्होंने कहा कि जो Iran के सुप्रीम लीडर बातें कर रहे हैं ये मिस इन्फॉर्म्ड है। तो इनको पता ही नहीं कि India में चल क्या रहा है। India में अभी हाल ही में इन्होंने क्या किया है, India की टूरिज्म इंडस्ट्री के साथ में एक एमओयू साइन किया है कि Iran के जो टूरिस्ट हैं वो India में आएंगे और India के टूरिस्ट Iran में जाएंगे। अरे भाई, अगर आप अपने टूरिस्टों को India में भेज रहे हो तो फिर ये कैसे चलेगा कि India में मुस्लिम जो है खतरे में हैं, उनका उनके साथ उत्पीड़न हो रहा है, तो फिर आप अपने मुसलमानों को जो है India में भेज ही क्यों रहे हो? तो ये चीज़ें अनएक्सेप्टेबल हैं, अस्वीकार्य हैं। और हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री के स्पोक पर्सन हैं, ऑफिशियल स्पोक पर्सन रणधीर जायसवाल, इनका ट्वीट आप देखिए, statement on unacceptable comment made by the supreme leader of Iran. ये इनका कहना है, वी स्ट्रांगली डिप्लोर, हम लोग निंदा करते हैं, कंडेम करते हैं the comment made regarding minorities in India by Supreme Leader of Iran. These are misinformed and unacceptable and countries commenting on minorities are advised, उनको सलाह दी जाती है to look at their own record before making any observation about others. किसी दूसरे के बारे में अपने विचारधारा, अपनी ऑब्जर्वेशन बनाने से पहले आप खुद के रिकॉर्ड्स को देखिए कि आपने अपने देश में क्या किया हुआ है। महसा अमीनी का केस आपने सुना होगा, आज भी उसको लेकर महिलाओं के साथ ब्रूटल तरीके से यहाँ पे व्यवहार किया जाता है। उसको I think दो साल से अधिक समय हो गया है। महसा अमीनी एक महिला थी, आपको पता है, उन्होंने अच्छे से इस हिजाब नहीं पहना था, ऐसा इनका कहना है। तो उस महिला को जो है उत्पीड़न करके मार दिया जाता है और फिर काफ़ी महिलाओं ने अपना हिजाब यहाँ पे उतारा, ऐसे आप देख पाओगे। फ्रीडम की बात इन्होंने की, लेकिन वहाँ पे भी इनके ऊपर क्रैकडाउन किया गया। ऐसे ही माइनॉरिटीज़ के ऊपर भी यहाँ पे क्रैकडाउन किया जाता है। ऐसा नहीं है कि Iran में सभी के सभी सिया सेक्ट को फॉलो करने वाले लोग हैं, वहाँ पर भी एथनिसिटी यानी कि एथनिक ग्रुप्स देखने को मिलेंगे और अलग अलग ट्राइबल पीपल वहाँ पे रहते हैं। भले ही वो इस्लाम को फॉलो करते हैं, लेकिन उनके साथ अलग तरीके से इनडिफरेंट व्यवहार किया जाता है। उनको एक नीचे नीचा दर्जे का जो है समझ के उनको अलग रखा जाता है। The boot on on my neck, तो इस तरीके की रिपोर्ट्स जो है पब्लिश हो रही हैं ह्यूमन राइट्स वॉच के द्वारा। ये आप जाके पढ़ सकते हो, इसमें अच्छे से बताया गया है कि कौन कौन सी ऐसी कम्युनिटी हैं, कौन कौन से ऐसे रिलीजियस सेक्ट हैं जो Iran में डिप्राइव्ड हैं और अपना जो है यहाँ पे फ्रीडम।
के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं। तो अयातुल्ला खामनेई के बारे में एक चीज़ और यहाँ पे सामने आई कि इजराइल ने भी इस चीज़ का काफ़ी कड़ा विरोध किया है और कहा कि तुम हत्यारे हो। Iran इजराइल की तरफ से हाल ही में एक नए एम्बेसडर India में नियुक्त किए गए हैं, एजर करके, रिवेन्यू अवेजर, जो भी इनका नाम है आप देख लेना। तो इन्होंने कहा है कि यू आर ए किलर, यानी कि Khamenei, you are a killer and oppressor of your own people, कि आपके देश में जो मुस्लिम है आप उन्हीं के साथ में ऑपरेसर जैसा व्यवहार करते हो। And Muslim in Israel and India and all democracies enjoy freedom which is denied in Iran. यानी कि जितने भी जो डेमोक्रेसीज हैं पूरे विश्व के अंदर, या फिर India की बात कर लीजिए, इसराइल की बात कर लीजिए, वहाँ पे जो मुस्लिम हैं वो फ्रीली अपनी प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हैं, फ्रीली वहाँ पे सब कुछ इंजॉय करते हैं, फ्रीडम को इंजॉय करते हैं, लेकिन ये सब डिनाइड है इन Iran. तो आप दूसरे देशों के ऊपर कमेंट करने से पहले खुद के गिरेबान में तो झांक लो। I wish the people of Iran will be free soon. तो मैं यहाँ पे जो आशा करता हूँ कि Iran के लोग जल्दी फ्री हो जाएंगे इस व्यक्ति से। और ये सारी जो कमेंट्स हैं इनके बारे में, India के बारे में supreme leader of Iran के द्वारा कई सालों से दी जा रही हैं। जब ये प्रेसिडेंट थे Iran के तब भी इनके द्वारा ऐसी ही कमेंट्स आती थी, और जब ये सुप्रीम लीडर बने तब भी ऐसी ही कमेंट्स जो है आती रही हैं। इसके बारे में हम आगे भी बात करेंगे। तो यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट की जो ह्यूमन राइट कमीशन है उन्होंने भी यहाँ पे Iran के ऊपर एक रिपोर्ट पब्लिश की है हाल ही में 5 अगस्त 2024 को। Minorities in in Iran have been disproportionately impacted in ongoing crackdown in to repress the women life freedom movement, UN fact finding mission says. इस रिपोर्ट को भी आप जो है रेफरेंस के तौर पे जाके पढ़ सकते हो। दूसरा, नेटिजन्स का और दूसरे लोगों का ये कहना है कि देखिए जब बात आती है चाइना की तो Iran या फिर जितने भी जो मुस्लिम वर्ल्ड के नेशन हैं वे चुप्पी साध लेते हैं, वो यहाँ पे अपने जो है आंख कान नाक सब कुछ बंद करके बैठ जाते हैं। क्योंकि चाइना ने क्या किया है, 3000 के आसपास मॉस्क को डिमोलिश किया है, मस्जिदों को मज़ारों को तोड़ दिया है, और जो कुछ बची कुची थी जो पुराने समय की थी मान के चलिए उनको इन्होंने कन्वर्ट कर दिया हान हान कम्युनिटी के या हान जो कल्चर है उसके अकॉर्डिंग। यहाँ पे आप देखिए ये जो एक मॉस्क है इसमें इस तरीके की मीनारें देखने को मिलेंगे, लेकिन हान जो कल्चर है उसमें कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। इनकी जो शिल्प कला है वो अलग तरीके की है, तो उसमें इन्होंने कन्वर्ट कर दिया है। तो जो भी चाइना के अंदर मुस्लिम है या फिर किसी दूसरे धर्म को मानने वाले लोग हैं, किसी दूसरे फेथ को मानने वाले हैं, वो सब हान कल्चर से ही कहीं ना कहीं प्रभावित होंगे। ऐसा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना या फिर चाइनीज गवर्नमेंट का एजेंडा रहा है। तो इसके ऊपर तो कोई भी मुस्लिम वर्ल्ड के नेशन है या कोई भी बड़ा लीडर है वो बात नहीं करता है।
बीबीसी का आर्टिकल है, Human Rights Watch accuses Beijing of closing and destroying mosque. तो इस पे आपको हजारों आर्टिकल्स मिल जाएंगे और आपको पता भी होगा ये सब चीज़ें मार्केट में चल रही हैं। इसके बारे में हम बात कर रहे थे सुप्रीम लीडर के बारे में। इन्होंने पहले भी India के बारे में जो है ऐसी ही जहरीली जहरीली बातें जो है उगली हैं। 370 हटाने के बाद भी इन्होंने कहा था कि जम्मू एंड कश्मीर में जो लोग हैं, जो जम्मू एंड कश्मीर के लोग हैं, वो उनको उत्पीड़न झेलना पड़ता है India की तरफ से। और भारत ने उस समय भी इनकी जो टिप्पणियां हैं उनको खारिज किया था। और ऐसे ही 2002 जो गुजरात में दंगे हुए उनके ऊपर इनके बड़े बड़े स्टेटमेंट्स आए थे। 1992 में बाबरी मस्जिद विध्वंस हुआ, उस समय भी इन्होंने भारत की आलोचना की। और काफ़ी ऐसे क्षण हमको देखने को मिल जाएंगे जब खामेनेई ने भारतीय मुसलमानों की बात की है और उन्होंने बार बार कश्मीर का मुद्दा भी उठाया है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूँगा कि 2020 में जब दिल्ली दंगे हुए थे उस समय भी इन्होंने अपना बयान दिया था, तो उसके बाद से इनकी जो बयानबाजी की जो फ्रीक्वेंसी है वो थोड़ी कम हुई थी। उसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन बताया जाता है इब्राहिम रईसी, जो कि आपको पता Iran के प्रेसिडेंट थे एंड हाल ही में एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनकी डेथ हो जाती है। वो भी काफ़ी तरीके से आप समझिए कि लोगों से छुपा हुआ है कि उनकी डेथ के जो रीजन्स हैं वो किसी को नहीं पता है, ठीक है, खैर वो एक अलग मैटर है। तो इन्होंने जो है India और Iran के जो रिलेशंस हैं उनको बिल्ड करने में काफ़ी अपना योगदान दिया था और India और Iran के जो बायलैटरल टाइज हैं वो काफ़ी स्ट्रेंथन हुए थे इनके कार्यकाल के दौरान। तो पिछले 3 से 4 सालों में हमने देखा कि इनकी तरफ से कोई भी ज़्यादा बयानबाजी नहीं आई, क्योंकि इब्राहिम रईसी इनके सामने खड़े हुए थे। और इब्राहिम रईसी आपको पता है जब पाकिस्तान की यात्रा पे गए थे तो पाकिस्तान ने बार बार कश्मीर का रोना जो है इनके सामने रोया था, लेकिन इन्होंने एक बार भी जो है कश्मीर का नाम यहाँ पे मेंशन नहीं किया। और इन्हीं के ए, कर कमलों की बदौलत हमने Iran के साथ 10 सालों का एक चाबहार पोर्ट को लेकर डील साइन किया है। वो हम लोग Iran के प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी और भारत की सरकार के जो प्रयास हैं उनको हम लोग इसका श्रेय देते हैं, राइट। तो आप देखिए ये व्यक्ति जो है भारत के खिलाफ जहर क्यों उगलता है, इसके पीछे का बड़ा रीजन क्या है। चलिए नव भारत टाइम्स में थोड़ी सी बातें इसके बारे में लिखी गई हैं, उनको हम लोग पढ़ लेते हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब जो है करके जाना एंड बेल आइकन प्रेस करके जाना। तो इनका कहना है कि देखिए जो Iran के सुप्रीम लीडर हैं ये अपने आप को पूरे मुस्लिम वर्ल्ड का सबसे बड़ा धार्मिक गुरु या धर्म गुरु के रूप में देखते हैं और ये पूरे मुस्लिम वर्ल्ड को एक साथ लाना, यानी कि इस्लामिक उम्मा की बात करना, यूनिटी की बात करना, यानी कि जो मुस्लिम दुनिया एकजुट हो जाए, तो ऐसे में ये लोग, ये व्यक्ति जो है काम करता है और अपने आप को सोचता है, प्रिटेंड करता है कि मैं पूरे मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर यहाँ पे हूँ और लोग मेरी बात सुनेंगे। तो इसलिए ये भारत के बारे में, यूएस के बारे में या फिर ऐसे दूसरे जो डेमोक्रेसीज हैं उनके बारे में गलत बयानबाजी देता रहता है, यानी कि अटेंशन पाने के लिए। एक्चुअल में ग्राउंड लेवल पे ऐसा कुछ है नहीं। भारत के जो मुस्लिम हैं उनको भी पता है कि वो India में कितना फ्रीली महसूस करते हैं। हाँ ठीक है, थोड़ा बहुत कम्युनल वायलेंस हर देश में होता है, India में भी होता है थोड़ी बहुत जगहों पे, और उसके पीछे के बड़े रीजन हो सकते हैं। वो एक प्रोपागेंडिक टूल के तौर पर भी चल सकता है, उसके पीछे उसको you know incite करने का काम कोई दूसरा भी कर सकता है, एक्सटर्नल एक्टर वहाँ पे काम करते हैं, तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन भारत एक पीसफुल कंट्री है, ये पूरा विश्व जानता है और भारत के लोग भी जानते हैं, ठीक है। तो ये अपने आप को पूरी दुनिया का रक्षक दिखाने के लिए या इस्लामिक दुनिया का रक्षक दिखाने के लिए ऐसे बयान देते रहते हैं जो भारत के लिए बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं है। ऑलराइट, अब देखना यह होगा कि क्या Iran वापस से कुछ और बयानबाजी इसके ऊपर करता है या नहीं। अभी के लिए जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ऐसी कोई न्यूज़ मैंने नहीं देखी, लेकिन हाँ अगर आपने देखी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और आपका क्या ओपिनियन है इस पूरे इशू के ऊपर मुझे ज़रूर से ज़रूर बताना। Thank you, have a nice day.